ओम शांति। आज का हमारा विषय है दिनचर्या के हर कर्म में बाबा साथ साथ है। बाप दादा अपने ब्राह्मण बच्चों के ऊंचे भाग्य को देख करके बहुत हर्षित होते हैं। सारे विश्व में कितनी थोड़ी सी आत्माएं हैं जो इस भाग्य को महसूस कर रही हैं, इसका लाभ उठा रही हैं। देवताएं भी यही सोचते हैं कि ब्राह्मणों का भाग्य बहुत ऊंचा है। बाबा ने कहा कि जब कोई जन्म लेता है तो उसे तीन प्रकार के भाग्य मिलते हैं। पहला भाग्य है माता पिता की पालना का, दूसरा भाग्य है शिक्षक की शिक्षा का, और तीसरा भाग्य होता है गुरु की मत या गुरु के वरदान का। तो बाबा ने कहा देखो आप बच्चों को जन्मते ही ये तीनों भाग्य स्वयं सुप्रीम पावर, सुप्रीम अथॉरिटी भगवान के द्वारा मिले हैं। तो अपने इतने ऊंचे भाग्य को स्मृति में रख करके यही गीत गाते रहो, वाह रे मैं, वाह रे मेरा भाग्य। बाबा कहते हैं बच्चे सदा परमात्म प्यार में लवलीन रहो। आपको सुबह सुबह परमात्म प्यार ही उठाता है। परमात्म प्यार से आपकी दिनचर्या शुरू होती है। परमात्म प्यार ही वो घंटी है जो सुबह सुबह बजती है और आप बिस्तर छोड़ देते हो। अगर परमात्म प्यार ना हो तो आप उठ नहीं सकते हो। तो परमात्म प्यार से दिन की शुरुआत होती है। और जैसे बहुत लाडले प्यारे बच्चे होते हैं तो माँ बाप सुबह सुबह उनको माजून अर्थात शक्तिवर्धक चीजें खिलाते हैं ताकि बच्चे का शरीर मजबूत बन जाए।
अब ये तो रूहानी माता पिता हैं, तो सुबह सुबह रूह को इतनी शक्ति दे देते हैं कि रूह सारा दिन माया पर विजयी बन जाती है। जो बच्चे अमृत वेले इस प्यार से अपनी झोली भर लेते हैं, सारा दिन निर्विघ्न रहते हैं, निश्चिंत रहते हैं, खुशियों के झूले में झूलते रहते हैं। उसके बाद बच्चा पढ़ने जाता है तो देखो आप बच्चों को पढ़ाता कौन है? आपका बाप ही आपका टीचर है। और कितनी दूर परम धाम से रोज आपको पढ़ाने आता है। कभी ऐसा सुना कि भगवान अपना धाम छोड़ करके पढ़ाने के लिए आए? कोई आत्मा कितनी भी दूर से पढ़ने आती हो, लेकिन परम धाम से दूर कोई भी स्थान नहीं है। और बाबा ने कहा, ऊंचे से ऊंचे धाम से, ऊंचे से ऊंचा बाप, ऊंचे से ऊंचे बच्चों को पढ़ाने के लिए आता है। तो आपकी तो पढ़ाई भी बाप के साथ है। उसके बाद आप सारा दिन कर्म करते हो और सतगुरु के रूप में बाप ने हर कर्म के लिए श्रीमत दे रखी है। और केवल श्रीमत नहीं दी है, हर कर्म में बाप आपका साथ भी निभाते हैं। दुनिया का कोई गुरु नहीं होगा जो अपने शिष्यों को इस प्रकार से एक एक बात के लिए शिक्षा दे। शादी में जाना है, क्या गिफ्ट लेके जानी है, कैसे कपड़े पहनने हैं, परिवार वालों से कैसे तोड़ निभाना है, कितनी सारी बातों के लिए बाबा ने किस तरह से बच्चों को समझा रखा है, ताकि बच्चे कहीं मूंझे नहीं, बच्चों के मन में कोई प्रश्न पैदा ना हो। तो सतगुरु की कितनी बड़ी छत्र छाया है आप बच्चों पर हर कर्म में। उसके बाद बाबा कहते हैं, भोजन भी मेरे साथ खाओ, बनाओ भी मेरे साथ, अगर बना बनाया मिलता है तो खाओ मेरे साथ, अगर आप नहीं खाते हो तो वो आपकी गलती है, लेकिन बाबा तो आपके निमंत्रण पर आने के लिए बंधायमान है।
करोड़ों भक्त बाबा को भोग का निमंत्रण देते हैं और बच्चे भी निमंत्रण देते हैं। बाबा हर बच्चे के सच्चे दिल के निमंत्रण को स्वीकार करते हैं। बाबा भोजन खाते नहीं है, लेकिन बच्चों की भावना अनुसार उसमें शक्ति भर देते हैं। और फिर आप बच्चों का तो वायदा है, तुम्ही संग खाऊं, तुम्ही संग बैठूं, तुम्ही संग चलूं, तुम्ही संग हर कर्म करूं। और बाबा ने कहा सोना भी बाप के साथ है, अकेले क्यों सोते हो? बाप के साथ सो। अकेले सोते हो तो खराब सपने आते हैं, सपने में व्यर्थ ख्यालात आ जाते हैं। तो बाप की गोदी में सो। बाप प्यार भरी लोरी सुना करके ऐसी मीठी नींद देंगे कि नींद भी आपकी योग में जमा हो जाएगी। आप बच्चों की नींद भी योग निद्रा बन जाएगी। बाप की याद में नींद भी कमाई का साधन बन जाएगी। तो फिर अकेले क्यों सोते हो? और फिर खुदा दोस्त भी है। जब कभी उदास हो जाते हो, दिल छोटा कर लेते हो, मायूस हो जाते हो, तो दोस्त बन करके, फ्रेंड बन करके बाबा आते हैं, बहलाते हैं, कहते हैं मैं बैठा हूं ना, तुम चिंता क्यों करते हो? और प्रेम के आंसू बहाते हो तो वो आंसू भी पहुंचते हैं और उन आंसुओं को दिल की डिबिया में मोती की तरह से संजो लेते हैं। कभी-कभी बच्चे नटखट बन करके मीठा मीठा रूठ भी जाते हैं और बाबा मनाने भी आते हैं, कहते हैं कोई बात नहीं बच्चे, जो बीत गई उसको भुला दो, फुल स्टॉप लगा दो, आगे बढ़ो। बाप का साथ, बाप का वरदान है, बाप की दुआएं हैं। बीते हुए को देखते रहोगे तो आगे का रास्ता धुंधला जाएगा। इसलिए जो हुआ उसको भूल जाओ और उमंग दे करके, उत्साह के पंख लगा करके आपको उड़ाने के लिए भी आती है। इतना कदम कदम पर बच्चों का साथ निभाती है। ऑफिस में जाते हो तो बाबा क्या कहते हैं?
आप केवल निमित्त हो, मालिक तो मैं हूँ, आपका बॉस, आपका डायरेक्टर मैं हूँ। मैं जो डायरेक्शन दे रहा हूँ उसके अनुसार आपको कर्म करनी है। तो बिजनेस में भी आपको डायरेक्शन देता है, धन कैसे कमाना है, धन को कैसे सेवा में लगाना है, धन की पाई पाई कैसे सफल करनी है, सफल करके कैसे सफलता मूर्त बनना है, एक जन्म में कैसे इक्कीस जन्मों का भाग्य बनाना है। तो बाबा हर कर्म में छत्र छाया बनकर बच्चों के साथ साथ है। सेवा में भारी ना हो जाओ, इसके लिए कहते हैं सारे बोझ मुझे दे दो। जब मैं बोझ उठा रहा हूँ तो जैसे छोटे बच्चे माँ बाप को बोझ दे के नाचते गाते हैं, ऐसी खुशी में नाचो गाओ। लेकिन बाबा को आश्चर्य तब लगता है जब कंबाइंड रहने वाले बाप को भी बच्चे अलग कर देते हैं और कहते हैं बाबा माया आ गई, माया आ गई। अरे कंबाइंड को माया अलग कर देती है क्या? बाप कंबाइंड रहना चाहते हैं, लेकिन बच्चे बाप को भी अलग कर देते हैं। तो बाबा कहते हैं बच्चे अपने भाग्य के स्मृति स्वरूप रहो। अब बच्चे क्या करते हैं, सोचना स्वरूप बन जाते हैं। सोचना स्वरूप बनते हैं और स्मृति स्वरूप भूल जाते हैं। सोचते बहुत अच्छा अच्छा है, मैं ये भी हूँ, मैं ये भी हूँ, मैं ये भी हूँ, और वर्णन भी बहुत अच्छा अच्छा करते हैं, अपने स्वमानों का वर्णन करते हैं। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मैं उद्धार मूर्त हूँ, मैं उदाहरण मूर्त हूँ, मैं रूप बसंत हूँ, मैं स्वदर्शन चक्रधारी हूँ, मैं माया जीत हूँ, प्रकृति जीत हूँ, कर्मेंद्रिय जीत हूँ। बोलते भी बहुत अच्छा है, वर्णन भी बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं बोलने और करने के अलावा अभी स्मृति स्वरूप बनो। जब आप स्मृति स्वरूप बनेंगे तो आपके जो मूल गुण है, आपकी जो मूल नेचर है, वो इमर्ज हो जाएगी। बाबा कहते हैं कि आप अनादिकाल में जब परम धाम में थे ना, तो नेचुरल स्मृति स्वरूप थे। स्मृति स्वरूप अर्थात अनुभव स्वरूप। तो वहां आपको बार-बार स्मरण नहीं करना पड़ता था कि मैं आत्मा हूं, मैं आत्मा हूं। आपको नेचुरल स्मृति थी कि मैं आत्मा हूं ही।
और फिर जब अनादिकाल से आदिकाल में आए, जो संगम युग की प्रारब्ध है, जो आपका देवताई जीवन है, उसमें भी आप नेचुरल स्मृति स्वरूप थे। आपको बार बार याद थोड़ी करना पड़ता था कि मैं देवता हूँ, मैं देवता हूँ। नहीं, नेचुरल स्मृति थी। तो बाबा ने कहा कि जैसे किसी का कोई ऑक्यूपेशन होता है और वो उस ऑक्यूपेशन वाली सीट पे बैठ जाए तो ऑक्यूपेशन वाले गुण और शक्तियां अपने आप इमर्ज हो जाती हैं। तो आप भी अगर अपनी स्मृति स्वरूप की सीट पे बैठ जाओ तो आपके भी मूल गुण, मूल शक्तियां अपने आप इमर्ज हो जाएंगी। अगर वो शक्तियां इमर्ज नहीं होती हैं और अगर पुराने स्वभाव, पुराने जन्म की स्मृतियां इमर्ज हो जाती हैं, तो इसका मतलब ये है कि सोचता स्वरूप बने हो लेकिन अनुभव स्वरूप नहीं बने हो। कई बच्चे कहते हैं क्या करूं, ये मेरा स्वभाव है। लेकिन बाबा कहते हैं आपका स्वभाव वही है जो ब्रह्मा बाप का स्वभाव, आपकी नेचर वही है जो ब्रह्मा बाप की नेचर है। ब्राह्मणों की नेचर ब्रह्मा बाप से मेल खाती है, तभी तो आप ब्राह्मण बने हो। लेकिन अगर पुराने जन्म की स्मृतियां आती हैं, उनको मिटाने की कोशिश करते हो, तो इसका मतलब युद्ध कर रहे हो, और जो युद्ध करता है वो ब्राह्मण नहीं क्षत्रिय है। इसलिए जब कहते हो कि मेरी नेचर, तो ये धोखा देते हो, बहाना करते हो, अपने आप को ठगते हो, क्योंकि आपकी ओरिजिनल नेचर है शक्ति स्वरूप, पवित्र स्वरूप, गुण स्वरूप। तो अब सोचता स्वरूप नहीं लेकिन स्मृति स्वरूप बनो, परमात्म प्यार में लवलीन रहो, दिनचर्या के हर कर्म में बाप के साथ कंबाइंड रहो, तो जो ब्रह्मा बाप की नेचर है वही नेचर हमारी भी बन जाएगी। ओम शांति।